दोस्तों, हर साल 22 सितंबर को World Rhino Day की तरह मनाया जाता है। इस बार भी 22 सितंबर को असम सरकार ने World Rhino Day धूमधाम से तो हर साल मनाते थे, इस साल थोड़ा ज्यादा ही धूमधाम से मनाया गया है। तो दोस्तों 22 सितंबर को असम सरकार ने पच्चीस सौ, twenty five hundred rhino horns को पब्लिकली जलाया है। एक बड़ा इवेंट हुआ जिसमें पूजा पाठ की गई और फिर इन सारे के सारे Rhino horns को स्वाहा कर दिया गया। तो 2500 तो थोड़ी कम संख्या है, लगभग 2500 Rhino horns हैं। तो अब आपके मन में कुछ सवाल होंगे कि भाई सबसे पहले तो 2500 Rhino horn सरकार के पास आए कहां से? नंबर 2 होगा कि इनको जलाया क्यों? तो मुझे मालूम है ये सारे सवाल आपके मन में भी हैं, तो आइए आज इस टॉपिक पर चर्चा करते हैं और इसको डेप्थ में डिटेल में समझते हैं। तो दोस्तों मेरा नाम Kinjal Choudhary है और मैं आपका स्वागत करता हूं Pathfinder पर। आप मुझसे मेरे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं जहां पर लेक्चर के उपरांत आपको पीडीएफ अपडेट्स मिल जाएंगे। इसके सिवा दोस्तों नीचे दी गई मेरी Unacademy प्रोफाइल है, वहां पर भी आप मुझसे जुड़ सकते हैं। एंड जितनी भी फ्री स्पेशल क्लासेस हैं उनकी नोटिफिकेशन आपको वक्त के साथ मिलती रहेंगी। दोस्तों आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं, एक लिंक आपको मिलेगा, तो आपके मन में जो भी सब्सक्रिप्शन रिलेटेड क्वेरी है आप उसे वहां पर फिल कर सकते हैं और उसके बाद मैं जरूर आपके पास आपसे संपर्क करूंगा और आपके जो भी मन में दुविधाएं हैं उनको दूर करने की कोशिश करूंगा। तो दोस्तों न्यूज में क्या है? न्यूज में है World Rhino Day सितंबर 22, असम सरकार ने भी मार्क किया और एक स्पेशल सेरेमनी कंडक्ट कराई गई। इस स्पेशल सेरेमनी में 2500 Rhino horns को, लगभग इतनी बड़ी स्टॉक पाइल को पब्लिकली जलाया गया। कहां पर? Kaziranga में, Kaziranga में बोकाघाट। एंड इसमें चीफ मिनिस्टर हिमंत बिस्वा शर्मा जी खुद भी आए थे एज चीफ गेस्ट। और आप देख सकते हैं यहाँ तस्वीर में शायद घी लगा रहे हैं या जल लगा रहे हैं, मुझे लगता है घी लगा रहे हैं और फिर इन सबको स्वाहा किया जाना, किया गया होगा। तो अब सवाल पहला आपके मन में है कि भाई गवर्नमेंट के पास 2500 हॉर्न आए कहां से? तो दोस्तों ये हॉर्न कोई एक साल दो साल के नहीं है, दशकों से सरकार ने जमा किए हैं। तो होता यूं है, जब कोई, कोई भी राइनो मर जाता है, भले नेचुरल कॉज से मरे या पोचिंग से मरे, पोचिंग से अगर मरा और उसकी सींग पोचर काट के ना भाग गया हो, अगर नहीं ले पाया, अगर उसकी हॉर्न रह गई, तो वो हॉर्न को सरकार काट के अपने पास जमा करके रख लेती है। तो दोस्तों ये कस्टडी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की कस्टडी में होता है और इसको उन हर स्टेट की अलग-अलग जगह पे अलग-अलग जहां-जहां राइनो जोन्स हैं उन इलाकों में अलग-अलग ट्रेजरीज हैं, उन ट्रेजरीज में इन हॉर्न को रखा जाता है। तो आपके मन में ये भी सवाल होगा ये हॉर्न होता क्या है? दोस्तों हॉर्न अगर आप देखें तो ये और कुछ नहीं है, ये बाल है, ये कॉम्पैक्टेड हेयर है, ये हेयर है जो कि जम के इस प्रकार से हो चुका है। तो अब इनको सरकार अपने पास रखती है और इनको वजन करती है, टैग करती है और जेनेटिकली भी सैंपल करती है कि भाई तो इनको डीएनए सैंपलिंग भी की जाती है, आप देख सकते हैं। ये हॉर्न आप देख पा रहे हैं, इसमें लिखा है 2.6 केजी, कब पकड़ा गया है 12,980, तो इतने साल पुराना हॉर्न है। कुछ टाइम में दोस्तों ये खराब भी हो जाता है वक्त के साथ, तो इसकी भी लाइफ टाइम फिक्स होती है। इनको बार बार ट्रेजरी में रखते हैं कंजर्व करने के लिए, फिर फर्दर इन पे खर्च भी किया जाता है कि इनकी लाइफ, इनकी जो लाइफ साइकिल है वो बढ़ सके। तो जो सरकार के पास लॉन्गेस्ट हॉर्न था वो 51.5 सेंटीमीटर का था और उसका वजन था 2.5 केजीज। ये गुवाहाटी ट्रेजरी में असम में मौजूद था। दूसरा दोस्तों जो हेवीएस्ट हॉर्न था वो 3.05 केजी का था, लंबा ज्यादा नहीं था, 36 सेंटीमीटर का था और ये बोका घाट ट्रेजरी में मौजूद था। तो अब आपको ये तो समझ आ गया 2500 हॉर्न सरकार के पास आए कहां से। अब दूसरा सवाल, इनको जलाया क्यों? तो सबसे पहले सरकार ने किया है तो ऑब्वियसली लीगल होगा, तो कहीं से तो सरकार को ये पावर मिल रही होगी। तो दोस्तों ये पावर देता है section 39(3)(c of the wild life protection act 1972। तो सरकार ने इनको डिस्ट्रॉय किया है तो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के कंप्लायंस में रहते हुए इनको डिस्ट्रॉय किया गया है। तो दोस्तों ये जो हॉर्न्स हैं इन बहुत कीमती होते हैं इलीगल मार्केट में और बहुत ज्यादा कीमत ये देते हैं, इतनी ही ज्यादा कीमत कि जो हॉर्न राइनो पोचर्स हुआ करते थे उनके पास ऑटोमेटिक राइफल्स वगैरह सब कुछ मौजूद हुआ करते थे। तो काफी एक ऑर्गेनाइज्ड क्राइम की तरह इसे कंडक्ट कराया जाता है और काफी पैसा इस इलीगल बिजनेस में है। तो अब कहां से इतना पैसा कौन दे रहा है? तो दोस्तों हर जानवर के दुश्मन में कहीं ना कहीं से एक आ जाता है ट्रेडिशनल चाइनीज मेडिसिन, तो यहां पर भी मौजूद है। तो ट्रेडिशनल चाइनीज मेडिसिन में ऐसा कहा जाता है कि अगर राइनो के सींग का, हॉर्न का सूप वूप कुछ पी लें तो उससे कैंसर खत्म हो जाएगा, हैंगओवर खत्म हो जाएगा, एफ्रोडिजियाक की तरह भी काम करता है ट्रेडिशनल चाइनीज मेडिसिन के अनुसार। तो हैंगओवर से लेके कैंसर से लेके एफ्रोडिजियाक तक, नींबू पी लें ज्यादा आसान है हैंगओवर वगैरह के लिए। तो जो भी है हैंगओवर भी खत्म करने के लिए ट्रेडिशनल चाइनीज मेडिसिन में इतना बड़ा राइनो मार, मार लेते हैं, जो भी है जाने दीजिए उसको। दूसरा दोस्तों वियतनाम में, वियतनाम में अगर किसी के पास राइनो का हॉर्न है तो स्टेटस सिंबल की तरह ट्रीट किया जाता है कि बड़े आदमी हैं, देखो राइनो हॉर्न है। तो दोस्तों ये जो राइनो हॉर्न की बर्निंग की गई है तो यहाँ पे एक मैसेज दिया गया है पीपल को भी, पोचर्स को भी। तो सबसे पहले तो लोगों को एक मैसेज दिया एक मिथ बस्ट करने के लिए कि rhino horn is not a medicine period. यही कहना था कि राइनो हॉर्न कोई दवा नहीं है, ये सब मिथ्स हैं, ये सब मिथ है ट्रेडिशनल चाइनीज मेडिसिन की फैलाई हुई, इस पे आप लोग यकीन ना करें, नंबर वन। नंबर टू, पोचर्स के लिए मैसेज था, गवर्नमेंट बताना चाह रही है हमारा स्टैंड देखिए कैसा होगा, आने वाले दिनों में आप सतर्क रहिए, आपको हम आयरन हैंड से डील करने वाले हैं, तो सतर्क हो जाइए। अभी भी अगर आपके मन में बुरा ख्याल आ रहा है राइनो को हंट करने का, पोच करने का, तो आप सोच लीजिए क्या होगा। हम जला देते हैं हॉर्न्स भी, और इस प्रकार से मैसेजिंग भी पोचर्स को भी हुई है। तो दोस्तों राइनो पोचिंग अगर हम देखें भारत में क्या ये स्टेटस रहा है, किस तरीके से बढ़ा है या घटा है, तो दोस्तों अगर हम देखें तो 2013 2014 ये दो साल highest number of poaching incidents 2010 से 2020 में हुए हैं। तो 2010 से 2020 का ये जो दशक था, इसमें 2013 2014 27 राइनो की पोचिंग हुई हर साल, हर साल 27 राइनोज। 2015 में 17 राइनो मारे गए, 2016 में 18 राइनो, 2017 में राइनो सिर्फ 6 राइनोज की पोचिंग हुई है। 2018 में 3 हुआ है और 2017-18 दोनों में 6 हुए हैं, 2019 में 3 हुए हैं और 2020-21 में 2-3 करीब हुए हैं। तो दोस्तों राइनो पोचिंग पर हमने काफी हद तक काबू पा लिया है। तो दोस्तों एक कारण दिया जा रहा है स्पेशल राइनो प्रोटेक्शन फोर्स, तो kaziranga में इनको डिप्लॉय कर दिया गया है। स्पेशल राइनो प्रोटेक्शन फोर्स काफी पावर दिया गया है इनको राइनो पोचिंग को कंट्रोल करने के लिए। इसके सिवा दोस्तों राइनो को लेके लोगों में भी एक जागृति आई है कि राइनो को कंजर्व करना है। इसके सिवा एक काफी ज्यादा ग्लोबल मीडिया में अगर आप देखें, मुझे लगता है शायद बीबीसी या किसी की किसी का आर्टिकल था जिसमें काफी ज्यादा था कि भाई लोग जो वहां पर रह रहे थे इन नेशनल पार्क्स के आसपास उनको एविक्ट किया गया था। तो वो कुछ फॉरेस्ट राइट्स की बात कर रहे थे, लेकिन वैसे भी काम किए गए हैं जिसके तहत जो इलीगल एनक्रोचमेंट्स था national parks, wild life sanctuaries के पास, उनको भी एविक्ट किया गया है उस इलाके से। ठीक है, तो अब अगर हम देखें तो राइनो आईयूसीएन स्टेटस में वन हॉर्न राइनो क्या है, वल्नरेबल है। याद रखिएगा वीयू है, वल्नरेबल, इंडेंजर्ड था, लेकिन भारत ने बहुत अच्छा काम किया है राइनो कंजर्व करने में, असम स्पेशली, तो अब राइनो वल्नरेबल है। तो टोटल असम में two six five nine, two thousand six hundred fifty nine rhinos हैं, जिनमें से आप अगर देखें तो kaziranga में 2413 राइनोज हैं। इसके सिवा ओरांग में 101 हैं, 101, एंड मानस में 43 हैं, पोबिटोरा में 102 हैं, पोबिटोरा में 102, मानस में 43 हैं। तो दोस्तों ये कुछ डिस्ट्रीब्यूशन था राइनो का, एंड ये असम में टोटल राइनोज का मैंने आपको लेखा जोखा बता दिया। तो दोस्तों आई होप आपको आज की क्लास पसंद आई। पसंद आई हो तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, Pathfinder चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।
तो जब भी Unacademy आए यूज द कोड KC10, क्योंकि जब आप ये कोड यूज करेंगे सब्सक्रिप्शन में तो आपको सिर्फ 10% ऑफ नहीं मिलेगा, आपको बेस्ट मेंटरशिप मिलेगी, हैंड होल्डिंग मिलेगी, बेस्ट नोट्स मिलेंगे और जो गाइडेंस है दोस्तों वो सारे subjects of GS, SA, geography optional में मैं आपको खुद देने वाला हूं। तो ये कोड से सब्सक्रिप्शन लें और फिर मुझे जरूर संपर्क करें। इसके सिवा दोस्तों मेगा कॉम्बैट है इस संडे को भी, तो उसका हिस्सा बने। 19 सितंबर को था, आने वाले संडे को फिर है, सुबह 11 बजे होगा। KC10 कोड से आप एनरोल करें, फ्री ऑफ कॉस्ट आप एनरोल कर सकते हैं। दोस्तों आइकनिक और प्लस दो प्रकार की कोर्सेज हैं। प्लस सब्सक्रिप्शन अगर हम देखें तो इसकी 2 साल की कीमत है 64,800 रुपए। आइकनिक की 2 साल की कीमत है 1,04,175 रुपए। आइकनिक सब्सक्रिप्शन में दोस्तों आपको one on one guidance session होती है, आपको एक पर्सनल कोच असाइन किए जाते हैं, regular means question answer practice होता है, इवैल्यूएशन होती है, पर्सनलाइज फीडबैक मिलता है, आपको स्टडी ट्रैकर मिलता है हर 15 दिन करीबन में, आपसे आपके मेंटर बात करेंगे, देखेंगे आपकी कैसी प्रोग्रेस हुई है, मोटिवेट करने से लेके क्या आपकी स्ट्रेटेजी बनानी है सब में मदद करेंगे, एंड स्टडी बूस्टर सेशंस मिलते हैं और बाकी प्लस वाले सारे बेनिफिट तो आपको मिलेंगे ही। इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स हैं, उनके द्वारा जितने भी कोर्सेज हैं सब आपको मिलते हैं, लाइव क्लासेस आप अटेंड कर सकते हैं, स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज मिलते हैं, लाइव टेस्ट एंड क्विजेज आपको मिलेंगे। तो दोस्तों Unacademy आए तो यूज द कोड KC10, क्योंकि आपको एडिशनल मेरी मेंटरशिप मिलती है। ऑप्शनल सब्सक्रिप्शन की एक साल की कीमत है 24,750 रुपए, तो यूज द कोड KC10। 22 सितंबर से आप देख सकते हैं नए बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं, 1 ईयर बैचेस हैं, 2 ईयर बैचेस हैं, आने वाले दिनों में और भी नए बैचेस आएंगे। तो Unacademy सब्सक्रिप्शन लेना है तो ये आइडियल टाइम है। बैचेस हिंदी में भी हैं, इंग्लिश में भी हैं, बाईलिंगुअल भी हैं, तो ये आइडियल टाइम है दोस्तों, वक्त ज़ाया ना करें, Unacademy सब्सक्रिप्शन लें and use the code KC10। Thank you so much for joining, have a great day and let's crack it.